कि आप लोगों को पता होगा कि इस बार जो आ, मतलब कोविड नाइन्टीन का दौर चल रहा है तो इसमें बहुत सारे लोगों को बहुत सारे तरीका की परेशानियाँ होने वाली है, ठीक है। तो अभी जो ए के यू का जो ऑफिशियल अपडेट आया है वो यही आया है कि अभी जो बहुत सारे कॉलेज है वो Home Centre अपना रखना चाह रहे हैं और बहुत सारे कॉलेज इस बात का अप्रूवल दी अप्रूवल दी दे चुके हैं कि उन लोगों का Home Centre ही रहने वाला रहेगा, ठीक है। तो मैं कुछ गिने चुने कॉलेज का यहाँ पे नाम लूँगा और उनका प्रूफ भी आपको साथ दिखाऊँगा और बाकी जो कॉलेज है उन लोगों का Home Centre रहेगा या उन लोगों का कहीं सेंटर जाएगा, इसके ऊपर भी बात करेंगे। तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। तो फ्रेंड, जैसे कि आप लोगों को पता होगा कि 25 फरवरी से हम लोगों का जो है ए के यू का यूनिवर्सिटी एग्जाम होने वाला है, ठीक है। तो बहुत सारे ऐसे कॉलेज है जो कि Home Centre रख रहे हैं इस बार और बहुत सारे कॉलेज ऐसे हैं जो कि ये ऑफिशियली रूप से कोई डिक्लेयर नहीं कर पाए हैं कि उन लोगों का Home Centre रहेगा या उन लोगों का कहीं ना कहीं सेंटर जाएगा, ठीक है। तो देखिए, जैसे कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा एक ये नोटिस जो आया है ये आर्यभट्टा नॉलेज यूनिवर्सिटी पटना से निकल करके आया है और इसमें बेसिकली यही बताया जा रहा है कि ये देखिए, आप नोटिस पहले देखिए कि नोटिस किस कॉलेज का है। तो देखिए, ये जो इंजीनियरिंग कॉलेज रोहतास का है, इंजीनियरिंग कॉलेज रोहतास में ये चीज़ ऑफिशियली रूप से डिक्लेयर कर दिया गया है कि उनका जो Exam Center रहेगा वो उनका Home Centre रहेगा, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे लिखा हुआ है कि the decision to be conduct examination at home centre, ठीक है। Home Centre पे ये इसका एग्जाम लिया जाएगा। क्यों लिया जाएगा, इसका रीज़न भी यहाँ पे दिया गया है कि कंसिडर the current pandemic के वजह से, ठीक है। Current pandemic situation of the COVID nineteen, ठीक है। तो करंट पैंडमिक जो सिचुएशन है कोविड नाइन्टीन का, उसके चलते और मतलब कि फर्दर कोई स्टूडेंट को तकलीफ़ ना हो, परेशानी ना हो, इस वजह से उनका सेंटर जो Home Centre रहने वाला रहेगा, ठीक है। तो ऐसे बहुत सारे कॉलेज है जो कि इस बार Home Centre रखने वाले हैं, ठीक है। और साथ ही साथ बहुत सारे ऐसे भी कॉलेज है जो कि इसके बारे में ऑफिशियली रूप से कोई नोटिस या कुछ अपडेट नहीं देते हैं, ठीक है। तो चलिए एक और आपको कॉलेज का दिखाता हूँ, उसका भी जो है Home Centre रहने वाला है इस बार, ठीक है। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। तो आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि ये जो है आपको मैं बता देता हूँ, ये देखिए ये सिवान का है, ठीक है। तो ये सिवान में भी ये चीज़ बताया गया है, डिक्लेयर कर दिया गया है कि जो भी एग्ज़ाम होने वाले हैं, ये जो ए के यू का वो एग्ज़ाम जो आपका ऑफिशियली रूप से Home Centre ही रहने वाला रहेगा, ठीक है। और ये क्यों रहने वाला रहेगा, सेम सिचुएशन बताया गया है, सेम रीज़न बताया गया है, ठीक है। तो इस तरीक़ा से जो है बहुत सारे ऐसे कॉलेज है जो कि अभी क्या चाह रहे हैं कि उनका Home Centre ही रहे और उनका Home Centre ही वो रख रहे हैं इस बार। लेकिन बहुत सारे ऐसे कॉलेज है जो कि ओपनली रूप से इस बात को डिक्लेयर नहीं कर पा रहे हैं कि उनका जो है मतलब कि एग्ज़ाम जो होगा वो Home Centre रहेगा या उनका सेंटर कहीं ना कहीं जाएगा। तो मेरे तरफ से जहाँ तक कि लगता है कि इस बार सबको Home Centre ही रखना चाहिए और Home Centre ही सबसे बेहतर होगा, क्योंकि इस बार कोई स्टूडेंट भी उतना नहीं पढ़े हैं, तो I think कि Home Centre थोड़ा सा उन लोगों के लिए रिलैक्सेबल का काम करेगा, ठीक है। बट वैसे भी जो जिन्होंने जिन्होंने पढ़ा है या जिन्होंने कम बेस भी पढ़ा है, तो जैसे करके इस बार हम लोगों को बस पास ही करना है, ठीक है। तो देखिए इस तरीके से मैं बता सकता हूँ कि मुझे जहाँ तक लगता है कि इस बार सारे कॉलेज Home Centre ही रखने वाले हैं, तो ये चीज़ आपको मैं बता दिया, ठीक है। और दूसरी बात कि बहुत सारे ऐसे कॉलेज है जो कि अभी ऑफिशियली रूप से डिक्लेयर नहीं किए हैं कि उनका Home Centre रहेगा या नहीं रहेगा। तो इसके लिए मैं एक आपको एक और क्लू देता हूँ, उससे आपको आइडिया लगेगा कि इस बार Home Centre रहेगा या नहीं रहेगा, ठीक है। तो चलिए मैं आपको एक और क्लू दिखाता हूँ।
तो देखिए गाइज, जो क्लू है मेरे पास वो क्लू यही है कि जब आप फॉर्म भरने गए होगे तो फॉर्म भरने के लिए आपके पास पैसा लिया गया होगा, जो भी आपका पैसा लगा होगा बत्तीस सौ या सात सौ कैटेगरी से होंगे तो ठीक है। तो वहाँ पे आपको एक रसीद दिया गया होगा जो कि कुछ इस तरीके से होगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए रसीद में आपको कुछ लिखा हुआ मिलेगा आपको। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ मिलेगा इंटरनल फी एग्जाम, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे चीज़ जो है मतलब बताया जा रहा है कि एग्जाम फ़ी यहाँ पे आपको मतलब दिया गया था एक ऑप्शन, ठीक है। तो देखिए इंटरनल पे यहाँ पे क्रॉस किया गया है, यानी कि इस बार जो है Home Centre आने की ज़्यादा पॉसिबिलिटी है। क्योंकि यहाँ पे मैंने देखे हैं, मैंने दो तीन लोगों से बात करा है तो उन लोगों ने यही बताया कि यदि यहाँ पे इंटरनल नहीं मतलब नहीं काटा जाता है तो समझिए कि आपका जो कॉलेज का यूनिवर्सिटी एग्जाम होगा वो आपके कॉलेज से बाहर जाता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे इंटरनल पे यदि क्रॉस कर दिया जाता है तो ये जो आपका कॉलेज का जो एग्ज़ाम होता है वो खास करके जो होता है वो कॉलेज के कैंपस में ही ज़्यादा मतलब कराया जाता है, कंडक्ट कराया जाता है। तो इससे भी एक क्लू लगता है कि इस बार ज़्यादातर कॉलेज का एग्ज़ाम जो होगा वो Home Centre ही रहेगा, ठीक है। तो डरने की कोई बात नहीं है, जैसे ही पढ़े हो जैसे ही पढ़ना होगा पढ़ लो, और एग्ज़ाम बस इस बार हम लोग के केवल पास करना है, ठीक है। तो इस तरीके से मैं बता सकता हूँ कि इस बार जो है Home Centre ही रहने वाला है। हालांकि कुछ कॉलेज ऐसा डिक्लेयर नहीं कर पाए हैं और नहीं कर रहे हैं, तो खैर उनकी अपनी मर्जी है, हो सकता है वो लोग अपना सेंटर कहीं ना कहीं भेजे भी, बट उससे ज़्यादा माइंड हम लोग को नहीं करना, अभी अपने फोकस करना है अपने पढ़ाई पे।
और साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि अभी तक जो है Admit Card नहीं आया है, तो Admit Card जहां तक मुझे लगता है कि कल या परसों आ जाएगा, ठीक है। लेटेस्ट आपको हार्डली इक्कीस या बाईस को आ जाना चाहिए था, ठीक है। और इक्कीस बाईस को आ जाएगा तब आपका पच्चीस से एग्जाम कंटिन्यू होगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।